वंदे Purushottam सदगुरु के अनुशासन में चलना ही धर्म है। श्री श्री THAKUR ji ने बातचीत के क्रम में कहा कि इष्ट निष्ठा के बिना प्रवृत्ति को कैसे पहचानोगे? मरण से कैसे रिहाई पाओगे? इसलिए सदगुरु का आश्रय लेना जीवन के लिए नितांत आवश्यक है। सदगुरु के अनुशासन में चलना ही धर्म है। ईश्वर जैसा एक है, धर्म भी एक है। प्रेरित पुरुष गण भी एक का ही वार्तावाही हैं। प्रकृत हिंदू, प्रकृत मुसलमान एवं प्रकृत ईसाई में कोई भेद नहीं है। प्रत्येक ही ईश्वर हैं तथा इष्ट के पुजारी हैं। जो सत्ता के पुजारी हैं, वे परस्पर परस्पर के बंधु हैं। सत्ता के जो विरोधी हैं, उसे वे बर्दाश्त नहीं करते हैं। एक शब्द में वे असत विरोधी हैं। जो धार्मिक हैं, उनका चरित्रगत लक्षण इष्ट निष्ठा ही है। वहाँ सांप्रदायिक विद्वेष नाम की कोई चीज़ नहीं रहती है। धर्म कहता है कि छोटे को बड़ा बनाओ, बड़ों को छोटा नहीं बनाओ। प्रतिलोम विवाह मत करो, नीचे घरों में तुम अपनी लड़की को मत दो, उनकी घरों की लड़की ला सकते हो। श्री कृष्ण को हम लोग भगवान मानते हैं। उनका बहुत विवाह हुआ था, किंतु एक भी विवाह वे ब्राह्मण के घर में नहीं किए थे। बुद्धदेव विवाह करके संन्यासी हुए थे। वे भी प्रतिलोम विवाह नहीं किए थे। वैशिष्ट्य नष्ट करने की बात किसी महापुरुष ने नहीं कहा है। सभी लोग एक ही विधान दिए हैं, अच्छे उन्नत वाला आम के साथ निम्न उन्नत वाला आम से कलम बनाया जाता है। एक गाय को पाल देने के लिए अच्छे सांड को खोजा जाता है। प्रजनन के लिए अच्छा कुत्ता खोजा जाता है, किंतु मनुष्य के समय यह बात भूल जाते हैं। विवाह जीवन का एक जबरदस्त चीज है, मनुष्य इसी पर ध्यान नहीं देता है। सवर्ण या अनुलोम विवाह करने के समय भी विधि अनुसार होना चाहिए। विवाह ठीक विधि अनुसार नहीं होने से कष्ट तो पाना ही होगा। आलोचना प्रसंग, पंचदश खंड, पृष्ठ संख्या पचपन, दिनांक चौदह एक उन्नीस सौ उनचास। जय गुरु।